कि जिस देश में चीतों की जनगणना हो सकती है, जानवरों की गधे घोड़ों की जनगणना हो सकती है, तो OBC की, SC एसटी माइनॉरिटी की जनगणना क्यों नहीं हो सकती? देखिए, हमारा जो है विपक्ष में भी अभी कुछ जो है घुसे हुए आरएसएस मनुवादी लोग जो इसको अंदर अंदर जो है तोड़ने की जो है वो कोशिशें करते हैं, लेकिन 2024 तक हम कुछ ना कुछ रणनीति ऐसी बन जाएगी कि इन्हें जो है पलटी मारनी पड़ेगी और OBC का असली चेहरा जो है आपके सामने प्रधानमंत्री के रूप में आएगा, या बहुजन समाज की नेत्री हमारी जो है mayawati जी अगर हम पूरा खुल के आती हैं तो इन्हीं की सरकार बननी है, आगे नकली लोगों का कोई भी वो नहीं है।
जो बहुजन की बात करेगा वो देश पे राज करेगा। नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। आज अहिल्या बाई होल्कर की जयंती है और OBC समाज लगातार एकजुट हो रहा है और बहुजन समाज की बात कर रहा है। मैम, क्या कहना चाहेंगी इस रोड शो को लेके, जिस प्रकार से OBC समाज पूरा दिल्ली में एकजुट हुआ, तकरीबन पाँच किलोमीटर तक यह यात्रा निकाली गई, इसको कैसे देख रही हैं आप?
देखिए, बहुत ही अच्छा जो है संकेत है कि देश की राजधानी दिल्ली में हम सड़कों पे उतर रहे हैं और आ, ये महारानी अहिल्याबाई जी के उस पे हम उतरे हैं। तो मैं अब सोचती हूँ कि 2024 तक ये हमारी पदयात्राएं, ये हमारी बाइक यात्राएं रुकेंगी नहीं। हम दिल्ली को बिल्कुल हिला हिला के रख देंगे कि इसमें बिहार, सारे राज्यों के लोग, कर्मचारी जो है काम करते हैं, तो इनको हर किसी को भारत में जो है अपना हक अधिकार जो है चाहिए। इसका बहुत शोषण हो गया है। अब इसके हिस्सेदारी के लिए जो है अब बात बिल्कुल गले तक आ गई है। तो इस तरीके के प्रोग्राम हम जो है बढ़ चढ़ कर आगे बढ़ाएंगे। अभी मैं परसों जो है ग्वालियर से आई हूँ, वहाँ पे भी OBC महासभा ने प्रोग्राम कराया हुआ था, हर प्रदेश से जो है लोग आए हुए थे हमारे, और वहाँ पर युवा ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। मुझे सबसे बड़ी बात ये लगी कि युवा ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और युवा जो दिल्ली में बात हो रही है वही वहाँ पे भी बात हो रही है। तो यानी एक पूरी लहर जो है अपने हक अधिकार की, अपने शोषण की, बेरोजगारी की, बहन बहन बेटियों के साथ बलात्कार की, ये सारी देश में चर्चाएं जो है चल रही हैं। शुभ संकेत है, यानी OBC जिससे जो है अब सारी पार्टियां डरने वाली हैं, कुछ ना कुछ जो है उनको एक नया जो है निर्णय लेना पड़ेगा।
वहीं जब आप देखेंगे कि जो वर्तमान समय में है सत्ता में सरकार है, वो भी कह रही है सबका साथ सबका विकास।
देखिए, सबका साथ सबका विकास तो आपने दिल्ली के JANTAR MANTAR पर देख ही लिया होगा कि किस तरीके से जो देश में अपना नाम कर रहे थे पहलवान, उनको जो है न्याय नहीं मिल पाया, उल्टा उन्हीं पे जो है छिटाकसी शुरू हो गई और कुछ जो है बीजेपी नेताओं ने उनको जो है कहा कि भाई नौकरी पे चले जाओ, नहीं तो जो है तुम्हारे साथ कुछ हो जाएगा। तो न्याय जो शोषित है उसको उल्टा धमकाया जा रहा है। जो उनके साथ खड़े हुए हैं उनको रोडों पे घसीट घसीट कर ले, ले जाया जा रहा है। लेकिन एक बृजभूषण पता नहीं कौन सी तोप हो गई जो हजारों लड़कियों के साथ जिसने छेड़खानी की, जिस पे आरोप है, और पूरे JANTAR MANTAR पर देखा होगा इतना लंबा चौड़ा उस पर अपराध के जो है ना वो थे, और छह बार से वो सांसद है, इतनी यूनिवर्सिटी कॉलेज है, उसका बेटा भी लिख के जाता है कि आप बाप का अच्छा फर्ज नहीं, फिर भी सरकारें कुछ नहीं कर रही है, फिर भी कोर्ट कोई एक्शन नहीं ले रहा है, फिर भी जो है मैं जो देश का नाम कर रही हूँ उनको पहलवानों को निराश होकर जाना पड़ रहा है। तो ये जो है सबका साथ सबका विकास नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ पार्टी के जो फाइनेंसर हैं और जो पार्टी में जो है वजूद रखते हैं, दमखम रखते हैं, जिनके पास इनके खुलासे हैं, बस उन्हीं की पार्टी, उन्हीं का विकास है। ये दस परसेंट लोगों को MODI जी ने कहा था कि दस परसेंट लोगों से मेरा वास्ता है, तो दस परसेंट इन्हीं के अपने जो है वर्ग के लोग हैं, बाकी हम ना OBC, SC, ST, minority का इनसे कोई लेना देना नहीं है। ये भेड़ बकरी है, इसका शोषण हमेशा होता रहा है, होता रहेगा, ये इनकी मानसिकता है।
OBC समाज लगातार महासभाएं कर रहा है, तो क्या इसका असर 2024 में दिखेगा?
देखिए बिल्कुल दिखेगा, ऐसा नहीं है। जब तक बच्चा रोएगा नहीं, माँ भी सोचती है कि चलो खेल रहा है, थोड़ा सा काम और कर लेती हूँ, लेकिन जब वो चिंगाड़ने लग जाता है, वो चिल्लाने लग जाता है, मांगने लग जाता है, तो माँ को मजबूरन जो है उसकी चिल्लाहट को रोकने के लिए कहीं आस पड़ोस वाले ना इकट्ठे हो जाएं, दूर वाले ना इकट्ठे हो जाए कि इसकी माँ बहुत निर्दयी है और इसको दूध नहीं दे रही है। तो इसी तरीके से जो OBC जाग रहा है, जो है हर जगह जो है वो अपने हक अधिकार की बात कर रहा है, जातिगत जनगणना की बात कर रहा है कि जिस देश में चीतों की जनगणना हो सकती है, जानवरों की, गधे घोड़ों की जनगणना हो सकती है, तो OBC की, SC एसटी माइनॉरिटी की जनगणना क्यों नहीं हो सकती? तो इससे सरकारों पर प्रभाव पड़ रहा है और वो OBC को बरगलाने की कोशिश में लगा पड़ा है।
अब देखिए अगले ही 23 तारीख को पूरा विपक्ष एकजुट हो रहा है, पूरा विपक्ष बैठक कर रहा है, उसको कैसे देखती हैं आप?
देखिए हमारा जो है विपक्ष में भी अभी कुछ जो है घुसे हुए आरएसएस मनुवादी लोग जो इसको अंदर अंदर जो है तोड़ने की जो है वो को, कोशिशें करते हैं, लेकिन 2024 तक हम कुछ ना कुछ रणनीति ऐसी बन जाएगी कि इन्हें जो है पलटी मारनी पड़ेगी और OBC का असली चेहरा जो है आपके सामने प्रधानमंत्री के रूप में आएगा, या बहुजन समाज की नेत्री हमारी जो है mayawati जी अगर हम पूरा खुल के आती हैं तो इन्हीं की सरकार बननी है, आगे नकली लोगों का कोई भी वो नहीं है। देखिए मैं वर्ग डाटा बताती हूँ आपको, सरकारी नौकरी में जनरल कैटेगरी जो है हमारा दस परसेंट है, क्योंकि बाबू जगदेव प्रसाद कुशवाहा जी ने कहा था कि सौ में से नब्बे भाग हमारा है, धन जमीन नौकरी ठेकों पर सब पे जो है नब्बे भाग हमारा है, लेकिन जनरल कैटेगरी जो है नवासी नाइन्टी परसेंट सरकारी नौकरियों पर आज काबिज है। OBC जो है आपको लगता है कि बावन परसेंट उन्नीस सौ इकतीस में था, लेकिन आरक्षण के बावजूद भी उसको चार पॉइंट छः जो है सरकारी नौकरी पर वो आ, है। और SC एसटी जो है वो साढ़े बाईस परसेंट का दावा करते हैं कि SC एसटी को साढ़े बाईस परसेंट मिला है, लेकिन उसको भी फाइव पॉइंट सिक्स एट सरकारी नौकरियों पे के उच्च पदों पर मिला है। ऐसे ही विदेशों में अगर हम बात करें तो फर्स्ट ग्रेड में जो है उच्च आयोग में SC एसटी के सिर्फ नौ परसेंट है, जो कि सत्ताईस परसेंट साढ़े बाईस परसेंट होने चाहिए। OBC के ज़ीरो है। सेकेंड ग्रेड में OBC के ज़ीरो पॉइंट सात है। देखिए जो बड़ा धड़ा है OBC बावन परसेंट उन्नीस सौ इकतीस में, वो ज़ीरो, एक, दो, इसी तरीके से जो है ये पूरा क्रीम जो मलाई है वो कौन चाट रहा है? स्वर्ण चाट रहे हैं। आरक्षण से बदनाम जो है OBC, SC, ST, OBC को करते हैं, लेकिन सारी मिलाई सत्ता में बैठकर कौन चाट रहा है? वो सिर्फ और सिर्फ स्वर्ण समाज चाट रहे हैं। उसमें सबसे बड़ा वर्ग जो है धड़ा तीन परसेंट ब्राह्मण है, जो कि सरकारी आवासों पर भी, सरकारी फ्लैटों पर भी, सब जगह उन्होंने, मीडिया हो, कॉलेजियम सिस्टम हो, सब इन्होंने हाईजैक कर रखा है। देश गुलाम है, देश आज़ाद नहीं है, त्रस्त है महिलाओं का। चाहे जीबी पंत और जीबी रोड ले लीजिएगा आप, वहाँ पर भी महिलाओं के लिए जो है वेश्या के कोठे खोले गए हैं। चाहे मुंबई ले लीजिए, चाहे बार शाल बार बार बालाएँ ले लीजिएगा, हमारे ये मनुवादी लोग हमारी महिलाओं को बार की तरफ, वेश्यावृत्ति की तरफ धकेल रहे हैं। शशि कुंडली कांड आपने देखा, अंजलि कांड आपने देखा, उसमें भी एक मनुवादी आदमी जो है उसे घसीट कर कई किलोमीटर तक ले जाता है, लेकिन न्याय हमें नहीं मिल रहा है।
आप लगातार डाटा की बात कर रही हैं, लेकिन बहुजन समाज तो अभी राशन पे, आटा पे ही अटका पड़ा है।
देखिए, बहुजन समाज जब से सोशल मीडिया आया है, इसने टीवी देखना कम कर दिया है युवा ने। अब वो आंकड़ों की तरफ जा रहा है। अब वो जो है हिंदू मुस्लिम से जो है थक चुका है। वो वो कह रहा है हमें हिंदू मुस्लिम नहीं बनना, जो शब्द हमें भेदभाव ना करे, हमें एक करके रखे, मुझे वो शब्द चाहिए, वो शब्द है भारतीय। तो हम सब भारतीय हैं। भारतीय कहते ही ना तो कोई शूद्र है, ना वैश्य है, ना जो है ना पूंजीवाद है, ना ब्राह्मणवाद है, सब एक हो जाते हैं। तो आज सबकी डिमांड है कि हम भारतीय हैं। और टीवी पर जिस दिन ये जो है ना सारा दिन बाबा चलते रहते हैं, जय श्री राम करो, और जो है ना अब हम मथुरा में कृष्ण राज लेके आएंगे, और जया किशोरी को देखो, राधा राधा नाम जपो। लेकिन जब महिला के साथ दुष्कर्म होता है या पहलवान बैठी होती है, तो यही जया किशोरी किशोरी जो लाख लाख डेढ़ डेढ़ लाख रुपए लेके शो करते हैं और जनता को कहते हैं कि माया से दूर रहो। अगर जनता माया से दूर रहती है तो तुम लाख लाख रुपए फीस लेकर क्यों प्रोग्राम करते हो? क्यों तुम्हारे जो है ऑटो पर माइक चलते हैं और जो है भंडारे लगाते हो, तब जनता तुम्हारे पास में आती है। अगर तुम इतने ही सच्चे हो, ना तो भंडारे लगाओ, ना लाख रुपए फीस लो, और वैसे ही जनता को जगाओ, तो क्यों नहीं तुम्हें जो है ना तुम्हारे भंडार राम भर देता।
क्यों तुम जो है ना, तुम तो भंडारे भरवाओ और जनता से, और जनता के भंड को कहते हो कि राम देगा, तो ये सब जो है पाखंडवाद जिस दिन देश से ख़त्म हो जाएगा, जल्द ही कुछ सालों में ही आपको नजर आएगा, टीवी पे कांटा लग जाएगा, यूट्यूब चैनल पर जो है डाटा प्रसारित हो रहा है, प्रचारित हो रहा है, आ, सोशल मीडिया ही जो है बहुजन का मीडिया है और इसी को युवा देखना आजकल पसंद कर रहा है। तो हमारा समय आएगा, जल्द ही आएगा, टीवी पे ताले लगेंगे, मनुवादियों पे ताले लगेंगे। अभी अभी खुलासे हुए हैं कि जो टैक्स है वो टैक्स कौन पे कर रहा है। देखिए टैक्स जो है सिर्फ छप्पन सौ, छप्पन सौ जो है सिर्फ जो है वैश्य समाज जो बिजनेसमैन है वो पे कर रहा है टैक्स। बाकी जो है आपका लाख, आ, लाख करोड़ जो टैक्स है, छप्पन सौ करोड़ तो सिर्फ जो पूंजीवादी कर रहे हैं, और लाखों में जो करोड़ों रुपए है, लाखों करोड़ों रुपया वो सिर्फ और सिर्फ टैक्स किसका जा रहा है, नाइन्टी परसेंट बहुजन समाज का जा रहा है। क्यों? क्योंकि कपड़े पे टैक्स, पानी पे टैक्स, खाने पे टैक्स, दूध पे टैक्स, बिस्किट पे टैक्स, टैक्स सब्जी पे टैक्स, फ्रूट पे टैक्स, हर चीज़ों पे टैक्स टैक्स। और पेट्रोल के डीजल के दाम कितने बढ़ गए हैं। अगर पेट्रोल डीजल के बढ़ेंगे तो जो हमारी डेली रूटीन की चीज़ें उनके रेट ऑटोमेटिकली वो होंगे। तो सारा का सारा बहुजन समाज इस सरकार को, बीजेपी सरकार को टैक्स देने में लगा हुआ है और उसको मा-, मा-, मात्र मिल क्या रहा है उस टैक्स में से? OBC को सिर्फ एक रुपया मिल रहा है पर, पर उसको। और अगर मैं देखूं, आंकड़े देखूं तो OBC को सिर्फ दिल्ली में बिजली और पानी फ्री करके, और इन्होंने क्या कर रखा है कि हमने तो तुम्हें जो है सरकार ने मुफ्त में राशन दे रखा है। अरे मुफ्त में कहाँ से राशन हुआ? पैसा मेरा, और उसमें से अगर मैं एक लाख रुपया देती हूँ, उसमें से मुझे तुम एक हज़ार रुपया दे भी दोगे तो तुम मुझे जो है बेवकूफ़ बना के मेरा ही पैसा लूट के मुझे थोड़े थोड़े से टुकड़े फेंक कर इस बहुजन समाज का कब तक शोषण करते रहोगे? सारे टैक्स जो है कमेरा वर्ग करता है, और कमेरा वर्ग है कौन? S C S T O B C कमेरा है। तो सारा पैसा देश में इसी का ही है, इसको वापस टुकड़ों में जो है छोटे मोटे टुकड़े फेंक देते हैं और ये सोचते हैं मुफ्त का, मुफ्त का इन्हें कुछ नहीं मिल रहा है, हमारी गाड़ी कमाई, हमारी खून पसीने की कमाई से ही ये हमारा हिस्सा रख लेते हैं और टुकड़े हमें दे देते हैं। ये खुलासा हुआ है।
हमारे साथ राजबाला सैनी थी, लगातार OBC समाज की बात करती हैं, सर्व समाज की बात करती हैं और मुखर होके बोलती हैं। जब भी इनके आप वीडियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि बहुजन समाज को आटा की ज़रूरत नहीं है, राशन की ज़रूरत नहीं है, शिक्षा की ज़रूरत है, क्योंकि शिक्षा ही सवालों का जन्म देती है। इस खबर पे आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।